Hi friends, welcome back to Everstudy Classes. तो my dear friends, आज की 5 एमसीक्यू सीरीज में आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट सवाल जो कि जुड़े हैं topic Classroom Communication से। तो आइए अपने डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले ब्रीफली आपको हमारे कोर्सेज के बारे में बता देते हैं। तो my dear friends, हमारे पास आपके लिए कुछ स्पेशलाइज्ड कोर्सेज हैं आपकी प्रिपरेशन को आसान बनाने के लिए। UGC NET examination की बात करें तो उसके लिए आपको Paper 1 Commerce और Management के कोर्सेज मिल जाएंगे। आरपीएससी जो एग्जामिनेशन हमारा है असिस्टेंट प्रोफेसर का, उसके अंदर एबीएसटी, ईएएफएम और बीएडीएम का कोर्स आपको मिल जाएगा। और UPHESC का Commerce का जो पेपर का कोर्स है वो भी आपको हमारी वेबसाइट से, हमारी ऐप पे मिल जाएगा। विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट पे या फिर हमारी ऐप पे और डिटेल्स के लिए। तो आइए जी शुरुआत करते हैं पहले सवाल से। तो सवाल यहां पर हमारे पास है, which of the following statements is are true about classroom communication? Classrooms have lots of verbal communication. It happens every time a teacher explains a bit of content, asks a question or writes information or instructions on the chalkboard. Like many things that involve a diversity of people, classrooms tend to rely heavily on explicit verbal communication while at the same time recognizing and allowing the non-verbal communications to occur. Non-verbal behaviors are just as plentiful as verbal communications, and while they usually add to a current verbal message, they sometimes can also contradict it. तो Classroom Communication के बारे में आपको तीन स्टेटमेंट्स दी हैं, इन्हें ध्यान से पढ़िए और सोचिए कि क्या आंसर यहाँ पे आपके अकॉर्डिंग होना चाहिए। तो आइए जी यहाँ पे देखते हैं एक बार तीनों स्टेटमेंट्स को। तो पहली स्टेटमेंट कह रही है कि क्लासरूम में बहुत सारा वर्बल कम्युनिकेशन होता है। तो बिल्कुल होता है, क्लासरूम में टीचर बोलकर लिखकर बहुत सी चीजें बच्चों को बताती है और यही है जी वर्बल कम्युनिकेशन। और इसके अलावा यहाँ पे बताया गया classrooms tend to rely heavily on explicit verbal communication और साथ ही साथ यहाँ पे आपका नॉन वर्बल कम्युनिकेशन भी होता है। तो क्लासरूम के अंदर नॉन वर्बल कम्युनिकेशन भी आपको देखने को मिलता है। टीचर अपनी आंखों से कई बार बच्चों को डरा देता है, so this is non verbal communication. और नॉन वर्बल बिहेवियर जो है उनके बारे में और बताया गया कि they just add to the verbal communication. कई बार हमारे जो वर्बल मैसेज है उसको सपोर्ट करते हैं और कई बार उसको कॉन्ट्राडिक्ट भी कर सकते हैं। जैसे कोई टीचर कोई नया टॉपिक आपको सिखा रहा है और आपसे कहे कि बहुत इंटरेस्टिंग है ये टॉपिक, और खुद उसकी आवाज, उसके एक्सप्रेशंस जो हैं आपको बहुत ही डल लगे, बहुत ही बोरिंग लगे, तो आपको लगेगा कि भाई ये तो दोनों मैसेज जो है कॉन्ट्राडिक्टरी जा रहे हैं, वर्बल कुछ है, नॉन वर्बल कुछ है। तो Classroom Communication के कंटेक्स्ट में सारी बातें सच हो जाती हैं और आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी का।
चलिए, तो पहले सवाल में हमने ये सीख लिया कि Classroom Communication में वर्बल और नॉन वर्बल दोनों का, दोनों कम्युनिकेशन हमें देखने को मिलते हैं और नॉन वर्बल कम्युनिकेशन जो है कई बार जो है कॉन्ट्राडिक्ट कर देते हैं वर्बल कम्युनिकेशन को। अब इसी से जुड़ा हुआ एक असर्शन रीजनिंग का सवाल है, आइए इसे देखते हैं। असर्शन दी है whether verbal or non verbal, however classroom communications often convey more meaning than is intended. Unintended communications are the excess meanings of utterances. They are the message received by the students without the teacher's awareness or desire. तो यहाँ पे कह रहे हैं कि Classroom Communication के अंदर जरूरत से ज्यादा मीनिंग कई बार कन्वे हो जाता है, उसकी बात कर रहे हैं, और अनइंटेंडेड कम्युनिकेशन जो है उसको इसका नाम दिया जा रहा है और उसको एक्सप्लेन करने की कोशिश की जा रही है। तो ध्यान से पढ़िए सवाल को और बताइए कि आपको क्या लग रहा है कि यहाँ पे ये बातें सही बताई हैं या फिर आपको इनमें कोई झोल लग रहा है। तो my dear friends, यहाँ पे दोनों बातें बिल्कुल सही बता रखी हैं। तो यहाँ पे बताया गया कि अनइंटेंडेड कम्युनिकेशन हो जाता है कई बार, they are the excess meaning of the utterances, message जो कि टीचर स्टूडेंट को देना नहीं चाहता बट अननोइंगली टीचर से स्टूडेंट की तरफ वो मैसेज चला जाता है। जैसे एक टीचर कई बार बच्चों से कहता है कि भाई ये जो सेक्शन है ना, ये आपके एग्जाम में तो नहीं पूछेंगे बट आप इसे फिर भी पढ़ लेना। तो स्टूडेंट को क्या लगता है कि इस सेक्शन को पढ़ने की जरूरत नहीं है, एग्जाम में तो पूछेंगे ही नहीं, हालाँकि टीचर की इंटेंशन ये नहीं थी। तो वर्बली नॉन वर्बली वो ऐसा कन्वे नहीं करना चाह रहा, बट फिर भी जाने अनजाने में अनइंटेंडेड कम्युनिकेशन यहाँ पे हो गया और उसी को सवाल में पूछा जा रहा है। तो दोनों बातें बिल्कुल सही हैं और आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए का बन जाएगा। तो आइए जी बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। स्टेटमेंट दे रखी है, positive feedback is used more often in the classroom than negative feedback. तो क्लासरूम के कम्युनिकेशन को कुछ समझ रहे हैं हम यहाँ पे, और यहाँ पे फीडबैक वाला एलिमेंट जो है उसके ऊपर सवाल है। कह रहे हैं कि पॉजिटिव फीडबैक ज्यादा देखने को मिलता है नेगेटिव फीडबैक के कंपैरिजन में। A teacher should use negative feedback only sparingly for general classroom management. कह रहे हैं कि टीचर को नेगेटिव फीडबैक जो है वो कम से कम केसेस में इस्तेमाल करना चाहिए, जनरल क्लासरूम मैनेजमेंट के लिए इस्तेमाल करना चाहिए। तो बताइए कि आपको कौन सी स्टेटमेंट्स यहाँ पे सही लग रही हैं। तो आइए आपके अपने एक्सपीरियंस से रिलेट करते हैं और देखते हैं कि कितनी हद तक ये सारी स्टेटमेंट सही हैं। तो पहली स्टेटमेंट पढ़ते हैं कि positive feedback is used more often in the classroom than negative feedback. अब आप बताइए, जब आप क्लास में हुआ करते थे तो टीचर ज्यादातर पॉजिटिव फीडबैक देता था स्टूडेंट्स को या फिर नेगेटिव देता था। मैं आपकी पर्टिकुलर बात नहीं कर रहा, मैं पूरी क्लास के कंटेक्स्ट में बात कर रहा हूं। पॉजिटिव फीडबैक का मतलब है कि वो क्लास को कह रहे हो कि बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे हो तुम, तुम इतने अच्छे से पढ़ाई करते हो, ऐसी बातें बोल रहे हैं। नेगेटिव फीडबैक का मतलब वो बच्चों को डांट रहा है, उन्हें कह रहे हैं कि पढ़-, पढ़ाई कर रहे हो, एग्जामिनेशन आने वाले हैं, अब तुम्हें पढ़ना चाहिए, बच्चों को डांट रहा है। This can be negative feedback. बच्चों को कह रहा है अभी तुम्हें और मेहनत करनी है और इंप्रूव करना है, अभी तुम्हारे में बहुत कमियां हैं। बताइए इनमें से आपको कौन सा देखने को मिलता है? जाहिर सी बात है आप सभी कहेंगे सर हमें तो नेगेटिव फीडबैक ज्यादा देखने को मिलता है as compare to positive feedback, यानी कि टीचर्स जो है ज्यादा नेगेटिव फीडबैक का इस्तेमाल करते हैं। बट हमारे जो रिसर्चर्स हैं वो आर्ग्यू करते हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए, टीचर्स को नेगेटिव फीडबैक जो है वो केवल कुछ केसेस में ही इस्तेमाल करना चाहिए। टीचर को क्लासरूम को मैनेज करने के लिए इस्तेमाल करना चाहिए। ओवरऑल टीचर को कोशिश करनी चाहिए कि वो बच्चों को पॉजिटिव फीडबैक दे, बट अगेन पॉजिटिव फीडबैक भी बहुत ज्यादा नहीं देना टीचर को। ऐसा ना हो कि बच्चों को, बच्चों को ऐसा इतना ज्यादा पॉजिटिव फीडबैक मिल जाए कि ओवर कॉन्फिडेंट हो जाएं, ऐसा भी नहीं होना चाहिए। तो इसीलिए यहाँ पे हमारी जो पहली स्टेटमेंट है वो गलत हो जाएगी, दूसरी स्टेटमेंट जो है वो बिल्कुल सही है और आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर बी का। आइए सवाल अगला है, consider the following list and identify the correct code. List 1 और लिस्ट 2 हमें यहाँ पे दे रखी है। लिस्ट 1 में है content talk, procedural talk, control talk, और लिस्ट 2 में हमें यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स दे रखे हैं जो कि हमें इनसे मैच करने हैं। आप एक बार ध्यान से पढ़ेंगे, मेरे अकॉर्डिंग आप खुद से मैच कर पाएंगे। तो Classroom Communication के अंदर ना आपको ये तीन तरीके की टॉक्स देखने को मिलती हैं। एक कंटेंट वाली होंगी, एक प्रोसीजर वाली होंगी और एक कंट्रोल वाली होंगी। अगर आपको मैं सिंपली बताऊं तो कंटेंट मतलब जो क्लासरूम का कंटेंट है उससे जुड़ी हुई बातें, प्रोसीजरल मतलब कि क्लास के जो प्रोसीजर्स बने हुए हैं, तौर तरीके बने हुए हैं, उससे जुड़ी हुई बातें, कंट्रोल मतलब बच्चों को कंट्रोल में लाने वाली बातें। तो यहाँ पे आपको इनके एग्जाम्पल से इनकी मैचिंग करनी है, बहुत आसानी से आप कर सकते हैं। तो आइए जी यहाँ पे बात करते हैं अलग-अलग टाइप्स ऑफ टॉक्स की। तो कंटेंट टॉक की अगर हम बात करें तो कंटेंट टॉक का मतलब है कि टीचर जो है क्लास में कोई कंसेप्ट एक्सप्लेन कर रहा है, कोई आइडिया एक्सप्लेन कर रहा है, कुछ नई चीज, कुछ नया कंटेंट बच्चों को दे रहा है, तो आप इसे 3 से मैच कर सकते हैं। प्रोसीजरल टॉक, वो क्लास का प्रोसीजर जो है वो उन्हें सिखा रहा है। वो कह रहा है कि जब तुम अपना काम कर लोगे तो अपनी किताबों को जो है वहां पे रख देना। तो this is going to be related to procedure. तो आपका सेकंड वाला यहां से मैच होगा। When you are done with your spelling books, put them in the bins at the side of the room. Control talk, control talk का मतलब है कि बच्चों को कंट्रोल कर रहा है। तो वो कह रहे, बच्चों से कह रहे, क्या कह रहे हैं कि you are talking when you should have been listening, जब तुम्हें सुनना चाहिए था तुम बात कर रहे थे, तो ऐसा गलत है। तो ये बेसिकली कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा है बच्चों को। तो आपकी जो मैचिंग होगी यहाँ पे होगी ऑप्शन नंबर बी के अंदर, और यही आंसर यहाँ पे हमारा बनेगा।
चलिए तो अगला सवाल है, in the context of students language strategies in a classroom setting, which of the following is incorrectly matched? Discretion attempts, उसके बारे में बता रहे हैं, during a discussion or activity students ask questions or makes a statement that is not relevant to the task at hand. Calling out, instead of answering a teacher's test question directly, the student responds with a question of her own. Agenda enforcement, sometimes students interrupt a discussion to ask about or remind others, especially the teacher, of an agreed on agenda. Side talk, one student talks to another student either to be sociable or gather information. तो आपको बताइए इसमें से कौन सी गलत मैच यहाँ पे लग रही है। तो my dear friends, यहाँ पे एक एक करके देखते हैं ऑप्शंस को। तो पहला है जी डाइग्रेशन अटेम्प्ट्स, यानी कि अपने टॉपिक से डाइग्रेस, अपने टॉपिक से डाइवर्ट करने की कोशिश यहाँ पे चल रही है। तो स्टूडेंट ऐसा क्वेश्चन कर रहा है जो कि टॉपिक से रिलेटेड नहीं है, तो बिल्कुल सही मैच है। इसके अलावा यहाँ पे इसके अगला दिया गया है कॉलिंग आउट। देखो कॉलिंग आउट का मतलब होता है कि एक बच्चा जो कि अपनी टर्न के बिना बिना टीचर के रिकॉग्नाइज किए हुए कुछ कमेंट पास कर रहा है। ऐसे होता है ना, कुछ बच्चे बैठे हुए हैं क्लास के अंदर और कुछ ना कुछ कमेंट पास करते रह रहे हैं, टॉपिक से हो सकता है वो रेलिवेंट भी ना हो और टीचर को सुन भी ना रहा हो, बट वो पीछे से अपने अटेम्प्ट, अपने कमेंट जो हैं वो पास किए जा रहे हैं, तो इट इज कॉलिंग आउट। तो कॉलिंग आउट यहाँ पे गलत मैच है। कॉलिंग आउट का असली मीनिंग आपको यहाँ पे नीचे दे रखा है। एजेंडा एनफोर्समेंट की बात करें तो बच्चे कई बार टीचर को एजेंडा बताते हैं, टीचर शुरू करता है अपने टॉपिक से कि आइए टॉपिक शुरू करें, बच्चे बोलेंगे नहीं सर आज तो आपने टेस्ट लेना था, आप वो टेस्ट वाला एजेंडा पूरा कीजिए। तो दिस इज एजेंडा एनफोर्समेंट, ये सही मैच है। साइड टॉक, एक बच्चा दूसरे बच्चे से बात कर रहा है, या तो दोस्ती यारी की बातें होंगी या उससे कुछ पूछना होगा तो बात कर रहा है, तो इसलिए यहाँ पे सेकंड ऑप्शन हमारी गलत होगी और वही आंसर यहाँ पे हमारा बन जाएगी। तो thank you my dear friends, ये था जी आज का हमारा डिस्कशन। अगर आपको ये सेशन पसंद आया तो इस पे अपना प्यार जरूर दिखाएं। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके अलावा हमारे फ्री कोर्सेज को, हमारे पेड कोर्सेज को एक्सेस करने के लिए आप हमारा जो फ्री लर्निंग ऐप है वो गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। कोई क्वेरी है तो आप हमें बेझिझक होकर मेल कर सकते हैं hello at the rate Everstudy dot in पे, या फिर व्हाट्सएप या कॉल कर सकते हैं। ये नंबर आपको यहाँ पे प्रोवाइड किया गया है। और इस सेशन का जो पीडीएफ है वो केवल हमने अपने जो पेड कोर्स सब्सक्राइबर्स हैं उनके लिए रिजर्व किया है, तो आपको अपने रिस्पेक्टिव कोर्सेज में इस सेशन का पीडीएफ मिल जाएगा। Thank you, bye bye, take care, all the best.